नमस्कार स्वागत है वंचकार के नए वीडियो में जहां पर आप में बात करने वाले अभी हम आटो एक्फोर 2223 में हैं और यहां पर हाल नमबर 3 को एक्सप्पोर करते हैं मतल है पर लिए और काफी ज्यादा भीड़े यहां पर दिख रहा है और यहां से शुरुत करते हैं कि यह कौन सी फाल यान कौनी करें और यह जो पूरी जो यह ग्लास सेरिया दिया गया है यहां पर आपको हैडलाइम भी यहां पर LED मिल जा रहा है और नीचे से ऐसे कुछ आपको दिखे जाएगा आई उनिक 5 जहां पर लिखी होई मिल जाएगी और इसके जो खास फीचर्स हैं वो मैं आपको गता दूगी अठ यहां पर पार्किंग जो सेंसर से 1234 चार पॉइंट मिल जा रहे हैं साथ में यहां पर सामने जो यहां पर एक कैमरा यहां पर दिया गया है और जो इसका जो लेडिंग है वह आप देशेते हैं काफी जादा ब्रूटिफु लग रहे हैं और यहां पर जो इसका ब्लेक आट जुनते हैं जो की ग्लॉसी प्यानों सिरीश में यहां पर दिया गया है और काफी इसका रियर साइब को फाइल आप आई उनिक फाइब का देख पा रहे हैं उपर से पुरा जो प्यानों सिरीश है वह यूज किया गया है यहां पर यहां पर यहां पर शॉर्षिन एंडी ने मिल जाते हैं हाई मौनरी स्टॉप लेंग यह कुछ ऐसा यहां पर दिया गया है और काफी खूबसूरत यहां पर लगाया गया है पीछ में आप फूंड़ाई की लोगों मिल जाती और ऐसा कुछ यह कनेक्टिंग जो आज कल ट्रेंड में हैं जितनी भी गाड़ियां लॉंच हुए नहीं है वह कनेक्टिंग लाइन जो है जो इसका रियर टेल लेम का मिल सब्सक्राइब वह काफी सही लगता है और नीचे आप कुछ ऐसा इस पर देख भा रहे हैं यहां पर जो पार्किंग सेंटर से साथ में जो भी यहां पर यहां पर पीछी एक कैमरा यहां पर आफर किया गया है तो कुछ ऐसी चीज़ें आपर मिल जाती है और काफी ज्याद सब्सक्राइब यहां पर अबलेवर है और यहां पर आप डिखाई गयी जो इसका बैटरी सिस्टम रहता है वह नीचे फ्लैट बॉटम में ऐसा कुछ दिया गया रहता है और इधर यह फ्रंट विल मोटर जो है यहां पर मोटर रहता है तो ऐसे कुछ इसकी टेक्नल लोजी यहां पर दिखाई आ रही है आप देख पारें लेक्ट्रिक ग्लोबल मोडलोर प्लेटफॉर्म पर यह बेस्ट है यह बेस्ट क्योंते हैं यह वह भी यहां पर और यहां पर इसे का कड़ुत आया रहा काफी कुछ यहां पर दिया गया है यह सामने की डिजाइन काफी खुफसूरत लग रहा है यहां पर देख सकते हैं यहां पर मोटर दिया गया है जो कि वील ड्राइब है और 168 माक्सिम पावर किलोवाट जन्यर करती है विद्ध के साथ जो इसकी स्पेसिफिकेशन है आप यहां पर देख सकते हैं काफी भीड है इस वाज़े से पूरी डिटेलिंग वीडियो जो कुक रिव्यू यहां पर देख पा रहे होंगे और यह आप इसका साइट प्रॉफाइल दिख से देख लिए लोग प्रोफाइल टायर यहां पर दिया गया है जो कि यह आप यहां पर देख पा रहे है तो ऐसी कुछ देखते हैं आईए और डिक 6 आधे घाड़ी के अंदर ह जो यहां इसकी जो जो फैवरिक है जो उपलस्ट्री यूज करी गए और जो ऑवराल स्पेस मिल जाता है वो कैसे आपको मिलने वाला गाड़ी में तो ऐसा कुछ आप देख पा रहे हैं यहां पर लगाए गया है यह आप इससे एक अंदाजा लगा सकते हैं और यह ब्लैक में आउनिक 5 वही दी गए जो कि हम वाइट कलर में देखे थे भी तो ब्लैक में कैसी लगती ओवराल स्प्रेंट से आप देख सकते हैं और एक बार साइड का जो प्रिवीव है वह हम यहां पर आपको दिखा पा रहे हैं तो कुछ ऐसी दिखती है आउनिक 5 और पीछे से अगर और यहां पर हुंदेगी की अलका जार भी यहां पर लगाई गई है और इसका फ्रेंट प्रोफाइल एक आप क्विक रिवीव आप चारों तरफ से देख पा रहे हैं एक बार हम वाक वर्यांट करके यहां पर दिखाते हैं तो ऐसी कुछ इसका ग्रिल दिख जाते हैं काफ यह है इसका रियर साइड पुछ ऐसा आपको दिए जाएगा अलका जार और यहां पर बड़ा सा पॉरम यूश्चा बैजिंग मिल जाती है और यहां पर सिगनिचर का बैजिंग दिया गया है बाकि अबराल यहां पर आपको इस आ मन दॉस्टोप लैंब स्पाइलर वगर मिल जाता है डिक फॉगर और रियर वाइपर भी मिल जाएगा और नीचे यहां पर इसकी प्लेट दिये गए तो कुछ यह है अलका जार और भी देखते हैं आपर क्या चीजी दे गई